इंडिया के तेजस फाइटर के बारे में आपने सुना होगा, ये तेजस फाइटर हैं। अभी ये इन्होंने बनाए हुए, इन्हों की अपनी मेड इन इंडिया फाइटर्स हैं ये। अभी ये नरेंद्र, ये काफ़ी टाइम से ना बाहर की कंट्रीज इस पर ट्रस्ट नहीं कर रही थी कि इंडिया का बनाया हुआ पता नहीं कैसा होगा। तो अभी देखिए इनका माइंडसेट चेक करें, नरेंद्र मोदी जो हैं ये गुजराती हैं, गुजराती फेमस हैं अपनी मार्केटिंग की वजह से, बिजनेस की वजह से। तो इन्होंने कहा भाई बिल्कुल हमारा फाइटर जेट सेफ है, अभी ये खुद राइड करेंगे इस पर। आप देखें ये खुद राइड करके ये देखें फ़िज़ाओं पे जा रहे हैं। तो अभी इससे क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं दुनिया को? क्या खुद पी एम बैठे हैं इस जेट के अंदर, क्या दुनिया को ट्रस्ट हो जाएगा कि वाकई में इनके फाइटर जेट जो है वो सेफ है दुनिया के लिए?
देखें, बिल्कुल जब आपका कंट्री हेड जो है वो ख़ुद इनिशिएटिव लेता है और ख़ुद फोर फ्रंट से लीड कर रहा हो तो बिल्कुल दूसरे जो कंट्रीज़ हैं उनका आपके ऊपर ट्रस्ट लेवल तो बिल्ड होता है। मैं
ये जो खुद अपने जेट के ऊपर बैठकर दुनिया को बता रहे हैं कि भाई हमारा जेट सेफ है, इससे उनके मार्केट पे कितना असर पड़ेगा, उनकी इकोनॉमी पे कितना फ़र्क पड़ेगा कि अगर दुनिया ट्रस्ट करके उनके जेट्स खरीदती है, क्या खरीदेगी इसके बाद?
बेशक उनका इकोनॉमी ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा, उनको फ़ायदा है ज़्यादा। वैसे इकोनॉमिकली इंडिया एक जो है ना अभी मेरे ख्याल से सेकंड नंबर है उनका इकोनॉमी।
फोर ट्रिलियन डॉलर्स की उनकी जी डी पी पहुंच गई है भाई,
हमारे इकोनॉमी से तो बांग्लादेश की इकोनॉमी ज़्यादा है।
उनकी फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है दुनिया की।
अभी हमारे पड़ोसी मुल्क से जावेद अख्तर एक वहाँ के राइटर हैं, वो यहाँ पे आए तो उन्होंने आके लाहौर विज़िट किया और उनका कहना ये था कि pakistan लाहौर में कहीं पे उन्हें गुर्बत नज़र नहीं आई, जबकि ऐसा मुंबई दिल्ली में आम नज़र आता है कि स्लम्स वहाँ पे मौजूद हैं, कच्ची आबादियाँ हैं, लोग जो हैं बुरा हाल है उनके।
जी,
अगर तो हम अपनी आवाम को देखें तो pakistan की आवाम अमीर है और अगर हम गवर्नमेंट को देखें तो वो इंडिया की गवर्नमेंट अमीर है।
क्या लगता है कौन सा मुल्क ज़्यादा पावरफुल है इकोनॉमिकल लिहाज से, pakistan या फिर हिंदुस्तान?
मेरे ख्याल से दो तरीके हैं देखने के। अगर तो हम अपनी आवाम को देखें तो pakistan की आवाम अमीर है और अगर हम गवर्नमेंट को देखें तो वो इंडिया की गवर्नमेंट अमीर है।
अच्छा, pakistan की अवाम किस तरह से अमीर है, थोड़ा सा डिफाइन कीजिएगा ताकि ऑडियंस को ज़रा समझने में ईजी हो।
pakistan की जो इकॉनमी है ना वो ज़्यादातर अनऑडिटेड है या अनडॉक्यूमेंटेड है।
अच्छा,
मसला ये है सारा कि जो लोगों के पास वेल्थ है वो गवर्नमेंट को पता नहीं है कि किसके पास कितनी है और उसके मुताबिक उनके ऊपर टैक्सेशन नहीं है।
बिल्कुल सही।
जबकि हिंदुस्तान में जो लॉज हैं या डॉक्यूमेंटेशन है वो एटलीस्ट स्ट्रिक्ट है।
अच्छा, अगर हम पॉवर्टी रेट की बात करें, पॉवर्टी रेट pakistan की कहीं ज़्यादा हिंदुस्तान से, अगर उनकी पॉपुलेशन की भी अगर हम बात करें तो उनके तकरीबन एक अरब चालीस करोड़ के बराबर बराबर उनके तकरीबन पॉपुलेशन है, उसके निस्बत भी pakistan की पॉवर्टी रेट जो है वो अभी ज़्यादा हो चुकी है। तो अगर हम देखें आज जिस तरह से आपने बात की कि pakistan की आवाम अमीर है, तो वो अमीर आवाम अगर होती तो पॉवर्टी रेट नीचे ना होता हमारा।
नहीं, देखा जाए तो हमारा जो उनके लैंड के लिहाज से है ना, कि पावर्टी रेट तो वही होगा जो डॉक्यूमेंट्स में आएगा।
हाँ जी
अगर एक चीज़ डॉक्यूमेंट में आ ही नहीं रही तो हम कैसे ट्रू डिफाइन कर सकते हैं कि हमारा पावर्टी रेट क्या है। अभी हमारे पड़ोसी मुल्क से जावेद अख्तर एक वहाँ के राइटर हैं, वो यहाँ पे आए तो उन्होंने आके लाहौर विज़िट किया और उनका कहना ये था कि pakistan लाहौर में कहीं पे उन्हें गुर्बत नज़र नहीं आई, जबकि ऐसा मुंबई दिल्ली में आम नज़र आता है कि स्लम्स वहाँ पे मौजूद हैं, कच्ची आबादियाँ हैं, लोग जो हैं बुरा हाल है उनका, पर गवर्नमेंट के ख़जाने जो हैं वो भरे हुए हैं।
जी
इससे क्या होता है कि उधर के जो गरीब भी लोग हैं या जो वो एटलीस्ट अफोर्ड कर सकते हैं। यहाँ पे क्या है कि गवर्नमेंट कुछ प्रोवाइड आपको कर नहीं सकती, अवाम ने खुद अफोर्ड करना है। तो अवाम कैसे अफोर्ड करती है कि जो टैक्सेशन में प्राइस देनी है, मनी देनी है, वो खुद अपने पास अनडॉक्यूमेंटेड फॉर्म में रखते हैं।
अच्छा, ज़बरदस्त हो गया। तो जिस तरह से आपने मुझे बातें की, मुझे लगता है कि मुझे हमें थोड़ी सी मज़ीद बातचीत करनी चाहिए इस पर, ताकि हमारे जो थॉट्स हैं वो इंडिया को लेकर या pakistan को लेकर थोड़े क्लियर हो जाएं। pakistan के सिर्फ एक सिटी जिसे लाहौर कहते हैं, और आ, इंडिया के ज़्यादातर लोग हम pakistan को पंजाबिस्तान भी बोलते हैं। pakistan पूरे लाहौर को हम कह के तो pakistan को डेवलप डेवलप नहीं कह सकते। आप गिलगित बल्तिस्तान की तरफ देखें, रावलपिंडी को देखें तो बहुत ज़्यादा अनडेवलप एरिया भी मिलते हैं। अगर आप दिल्ली को देखेंगे इंडिया की, तो आप अब खाली महाराष्ट्र को देखें इंडिया के, उनके पर कैपिटा जो इनकम है वो pakistan की पूरी जी डी पी से ज़्यादा। क्या कहना चाहेंगे कि अगर हम उनके डेवलपमेंट को देखते हैं, आप उनके साइबर सिटी को देख लें, आप उनके गुड़गांव को देख लें, जो उन्होंने स्मार्ट सिटीज़ बनाई हुई हैं, टोटल मौजूदा जो टाइम के अंदर जो हम पूरे pakistan के जितना हम जी डी बजट कहते हैं, बजट पूरे कश्मीर में जितना pakistan पूरे से ज़्यादा कश्मीर में इस टाइम बजट लग रहा है, तो क्या कहना चाहेंगे? इस तरह भी हम डिफाइन कर सकते हैं कि टाइम के अंदर उनकी ज़्यादा सिटीज़, उनकी चौदह पंद्रह सिटीज़ pakistan से जो लाहौर से ज़्यादा डेवलप है, इसके बारे में क्या कहेंगे?
उनका देखें जी, सब कुछ लिटरेसी रेट के साथ है। अगर कर्नाटका या इस साइड का आप लिटरेसी रेट देखें तो वो बानवे चौरानवे परसेंट से भी ऊपर है।
हाँ जी,
फिर इसी तरह उन्होंने जो अपने अवाम के ऊपर इन्वेस्ट किया, I T में इन्वेस्ट किया, उनकी इंजीनियरिंग आप देख लें, आप उनकी इंडस्ट्रीज़ देख लें, वहाँ पे प्राइवेटाइजेशन या फ़ॉरेन चीज़ों का कंसेप्ट इतना नहीं है। जो वो कर रहे हैं लोकल अफोर्ड करेंगे, लोकल बनाएंगे और उसी में वो प्राइड फील करते हैं कि वो उसी को ख़रीदें।
उसी को खरीदते हैं,
और सारी इंडस्ट्रीज़ तकरीबन अब इंडिया में सेटअप हैं, तो सब कुछ लोकलाइजेशन है। हम लोग हर चीज़ अपना पेट फूड क्या, आम खाना क्या, सब कुछ इंपोर्ट कर रहे हैं। तो हम
बाहर की चीज़ यूज़ करके प्राउड फील करते हैं, खुद को अमीर स्टेटस स्टेटस अपना शो करवाते हैं कि भाई मैं बाहर की चीज़ यूज़ करता हूँ।
हाँ जी ऐसे ही है।
क्या इसमें स्टेटस है?
पता नहीं लोग फील करते हैं कि स्टेटस को तो यही है, पर हमारे अपने ब्रांड्स, मतलब ब्रांड्स भी जो हमारे लोकल हैं उनको भी कुछ बेहतर करना पड़ेगा कि एटलीस्ट compete कर सकें, पर जो compete कर रहे हैं हमें उन्हें प्रमोट करना चाहिए।
जो आपने कहा कि इंडियन अपनी चीज़ों को प्रमोट करते हैं, ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसके बर इसकी एक निशानी इंडिया के तेजस फाइटर के बारे में हमने सुना होगा।
ये तेजस फाइटर है, अभी ये इन्होंने बनाए हुए, इन्हों की अपनी मेड इन इंडिया फाइटर्स हैं ये। अभी ये नरेंद्र, ये काफ़ी टाइम से ना बाहर की कंट्रीज इस पर ट्रस्ट नहीं कर रही थी कि इंडिया का बनाया हुआ पता नहीं कैसा होगा। तो अभी देखिए इनका माइंडसेट चेक करें, नरेंद्र मोदी जो हैं ये गुजराती हैं, गुजराती फेमस हैं अपनी मार्केटिंग की वजह से, बिजनेस की वजह से। तो इन्होंने कहा भाई बिल्कुल हमारा फाइटर जेट सेफ है, अभी ये खुद राइड करेंगे इस पर। आप देखें ये खुद राइड करके ये देखें फ़िज़ाओं पे जा रहे हैं। तो अभी इससे क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं दुनिया को? क्या खुद पी एम बैठे हैं इस जेट के अंदर, क्या दुनिया को ट्रस्ट हो जाएगा कि वाकई में इनके फाइटर जेट जो है वो सेफ है दुनिया के लिए?
देखें, बिल्कुल जब आपका कंट्री हेड जो है वो ख़ुद इनिशिएटिव लेता है और ख़ुद फोर फ्रंट से लीड कर रहा हो तो बिल्कुल दूसरे जो कंट्रीज़ हैं उनका आपके ऊपर ट्रस्ट लेवल तो बिल्ड होता है। मैं इसकी एक और मिसाल देता हूँ, जापान में भी ऐसे ही था।
अच्छा
जापान में जो न्यूक्लियर पावर प्लांट पे फ्लड आया था तो उसकी जो वो ना डाउन बंद करना पड़ा उन्हें, सीज़ करना पड़ा।
जी,
अब वहाँ पे रेडियो एक्टिव मटेरियल प्रेजेंट था, वो आहिस्ता आहिस्ता उसको डंप कर रहे हैं अब सी के अंदर।
हम्म,
तो वहाँ के सी फूड के ऊपर बैन लगा हुआ था, तो उनके लोकल लोग नहीं खा रहे थे।
अच्छा,
तो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने उस पोर्ट पे जाके वहाँ का सी फूड खाया और लोगों को टेस्ट दिया कि सेफ़ है, मैं खा रहा हूँ तो इसमें कोई मसला नहीं है, आप लोग भी इसको यूज़ करें बजाय इसके कि इम्पोर्ट करें। तो ये बिल्कुल अच्छी स्ट्रेटजी है कि अपनी चीज़ों पे ट्रस्ट करें, लोगों को दिखाएं, उसको पूरी पूरी तरह एडवर्टाइज़ करें और ताकि उसकी ब्रांडिंग हो।
क्या प्यारी बात की यार आपने। आपने जो बात की मैं उससे हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ। जिस तरह से आप देखते हैं कि जापान की आपने मिसाल दी, इंडिया की मिसालें मिलती हैं। इससे पहले अगर बात करेंगे इंडिया के जितने भी प्राइम मिनिस्टर्स आए हैं वो अपने मुल्क के साथ लॉयल नज़र आए हैं, वो मुल्क की तरक्की के लिए काम करते हुए नज़र आए हैं। आप मेरे मुल्क की pakistan की बात करेंगे, अभी तो हमें कोई इस तरह का पॉलिटिशियन, कोई लीडर नहीं मिला जिसने हमारे प्रोडक्ट, हमारी चीज़ों को प्रमोट किया हो। एक टाइम था जब हमने न्यूक्लियर बनाया तो मिडल ईस्ट सारा हमारे गुण गाता था, हमारी तारीफ़ें करता था, तब हम बराबरी में थे। वो समझता था कि भाई जो भी है pakistan हमारी हमारी रक्षा कर सकता है, हमारी हिफाजत कर सकता है मुश्किल वक्त में। लेकिन आज जब हम देखते हैं इकोनॉमिकल तौर पर हम कमज़ोर हो गए हैं, तो मिडल ईस्ट ने भी टोटली जितने भी Saudi Arabia, Dubai, U A E, सब ने हमारा साथ छोड़ दिया। कैसे देखते हैं इन चीज़ों को? क्या गलती हमारी है जो साथ छोड़ने के पीछे, या उनकी गलती है?
नहीं, गलती बिल्कुल हमारी है। हम लोग कैसे दुनिया को ये कह सकते हैं कि आप हमें लोन दें हम वापस कर देंगे, जबकि हम डिफ़ॉल्ट के एक तरह कॉर्नर के ऊपर दहाने पे खड़े हैं।
थाने पे खड़े हैं, बिल्कुल सही बात।
तो ये ऐसे तो लोग हम पे ट्रस्ट नहीं करेंगे। बिल्कुल नाइन्टी वन नाइन्टी टू में इंडिया भी हमारी तरह बैंकरप्सी पे था, उसने अपने गोल्ड रिजर्व्स को रखवाया और उसकी बिहाफ पे लोन लिए उन्होंने भी।
हाँ जी, एक दफ़ा I am F के पास वो गए हैं, उसके बाद उन्होंने सीखा है। हम तो इक्कीस मरतबा जा चुके हैं, इक्कीस बाईस मरतबा गए, चले
बिल्कुल हमने बहुत सारी जो हैं वो ऐसी चीज़ें शुरू कर ली जो हमारी अपनी नहीं थी, जैसे अफ़गान वॉर में हम पड़ गए, टेररिज्म हम खुद अपने ऊपर हमने मुसल्लत कर लिया।
पड़ गए, मुसल्लत कर दिया।
फिर हमारे जो हुक्मरान हैं वो डिवाइडेड हैं, एटलीस्ट वो आप पॉलिटिक्स बिल्कुल करें, पर जो मुल्क के लिए बेहतर फैसले हैं उनके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए, ना हमारी आर्मी की तरफ से ना गवर्नमेंट की तरफ से।
बहुत प्यारी बात की आपने। अगर हम रूट्स पे जाएं उसामा बिन लादेन की, उसामा बिन लादेन था सऊदी अरेबिया का, लेकिन पकड़ा pakistan से गया, सैंक्शन pakistan पे लग रहे हैं। लेकिन आज के पैसे की पावर चेक करें आप, अमेरिका सऊदीया को उंगली नहीं उठा सकता, क्योंकि सारे रिजर्व ऑयल तो सऊदीया से लेता है, सब कुछ बंद कर देगा। क्या आपको नहीं लगता कि दुनिया दुनिया भी पैसे की कदर करती है, पैसे वाले की कदर होती है, जो चीज़ें इन्वेंट करता है उसकी कदर होती है? आज हम इंडिया को कहते हैं कि हमारा दुश्मन है, क्या हम उसके लेवल के हैं दुश्मनी करने के?
नहीं, बिल्कुल हम तो फाइनेंशियली इतनी माइट ही नहीं रखते कि किसी को कम्पीट कर सकें। आजकल जैसे चाइना देख लें, कितने उसके पास न्यूक्लियर रिजर्व्स हैं, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, शायद है ही नहीं मेरा ख्याल से, पर जितने भी हैं वो उसके ऊपर डिपेंड ही नहीं कर रहा, वो सारी दुनिया को एक्वायर कर रहा है या अपने कंट्रोल में ला रहा है financially.
हाँ जी, नहीं कर रहा।
One road one belt जो उसका सिस्टम है वो यही है कि हर जगह जाके अपनी मार्केट, अपने आप को इतना इन रूट्स कर लो कि वो आपके बगैर मुल्क चल ही ना सके। तो आजकल जो अगली वॉर है वो तो है ही फाइनेंशियल माइट की, वेपन्स की है ही नहीं।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही हो। क्या कहेंगे, लास्ट क्वेश्चन, उसके बाद आपका टाइम का बहुत शुक्रिया। तो क्या कहना चाहेंगे कि जिस तरह से हमने अब छिहत्तर साल हो गए दुश्मनियां करते हुए आ रहे हैं, ट्रेड बंद कर देते हैं, बात बात पर कोई हमारी चिड़िया भी मर जाती है तो कहते हैं कि भाई इंडिया ने मारी है, ट्रेड बंद कर दो। ट्रेड बंद करने का नुकसान आज देख रहे हैं कि मार्केट के अंदर अपनी चीज़ें भी मैन्युफैक्चर भी नहीं कर पा रहे, बाकी चाइना की निस्बत जो चीज़ें करते हैं वो हमारी एक्सपेंसिव ज़्यादा हो जाती हैं। हमारे पास लोहा भी मौजूद है, हमारे पास अगर कुदरती वसाइल देखेंगे हर चीज़ मौजूद है, लेकिन मैन्युफैक्चर नहीं कर पा रहे हैं। उसके बाद अगर मैन्युफैक्चर नहीं कर पा रहे हैं तो साथ ही हमारा पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान है जो पूरी दुनिया को मेडिसिन बेचता है। हम दुबई के ज़रिए हिंदुस्तान से तो लेते हैं, लेकिन डायरेक्ट अगर हम ट्रेड कर लें तो आपको नहीं लगता कि हमारे बीच के जो मसाइल हैं, जो कश्मीर मसाइल है, ये इसको एक साइड पर रख देना चाहिए, ट्रेड को फर्स्ट रखना चाहिए गरीब आवाम के लिए? क्या कहेंगे?
बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए कि जो चीज़ें हमारे मुल्क के लिए बेनिफिशियल हैं एटलीस्ट उन पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। ट्रेड अगर आपको इंडिया के साथ करने में फ़ायदा है तो बिल्कुल करें, अफ़गानिस्तान से करने में है तो बिल्कुल करें, चाइना से करने में तो बिल्कुल, इवन ईरान से करने में है, गैस वहाँ से सस्ती मिल सकती तो बिल्कुल लें। आप क्यों किसी के कंट्रोल में या किसी की सैंक्शन या किसी के सप्रेशन के अंदर आके अपने मुल्क के लिए बेनिफिशियल फ़ैसले नहीं कर सकते? अपनी जो अना है या जो लड़ाई झगड़े हमारे हैं प्रीवियसली, उनको साइड पे रख के जो मुल्क के लिए बेहतर फ़ैसले वो किए जाएँ। ट्रेड बिल्कुल इंडिया के साथ खुलनी चाहिए। हमारी बिल्कुल जो खाने पीने की अशिया है वहाँ से लेके मेडिसिन और सीमेंट और सारी इंडस्ट्रीज़ वहाँ से हम इम्पोर्ट।
गाड़ियाँ गाड़ियाँ सर, गाड़ियाँ टाटा और महिंद्रा की गाड़ियाँ पूरी दुनिया में मशहूर है। अगर वो ही मिल जाए जो होंडा की गाड़ियों के पीछे हम लाखों रुपए खरीद देते हैं, यही गाड़ी अगर मैं यहाँ पर बात करूँ सबसे छोटी सस्ती गाड़ी pakistan के अंदर कितने की है, तीस से बत्तीस लाख रुपए की ऑल्टो। वहीं इंडिया में तीन से तीन से साढ़े तीन चार लाख रुपए की है।
ऐसी है, बिल्कुल ऐसी। टाटा की अपनी गाड़ियाँ बिल्कुल नहीं, उन्होंने तो जैगुआर को भी ख़रीद लिया है।
हाँ जी,
उन्होंने तो एक और ब्रांड है जो इंग्लैंड के, जर्मनी के हैं, वो उन्होंने एक्वायर करके और अब वो built in India Range Rover उन्होंने एक्वायर कर लिया है।
Range Rover हमारे यहाँ पर चलती है क्या बसें जिसमें हम सफ़र करते हैं, डाइवो बस, वो भी टाटा कंपनी ने ऑन कर ली है।
बिल्कुल ऐसी है कि वो तो एक्सपेंड करते जा रहे हैं सिर्फ अपनी लोकल मार्केट के, अब तो ग्लोबल मार्केट को उन्होंने कैप्चर कर लिया है।
अब मुझे बताएं, pakistan के पास बाईस करोड़ अवाम है, कम नहीं है। यहाँ पर अगर बात करेंगे मिडिल क्लास लोग भी हैं जो गाड़ियाँ ले सकते हैं। अगर यहाँ पर ही माल रोड के ऊपर ही एक बहुत बड़ा वो अपना प्लांट खोलें टाटा की या महिंद्रा कंपनी की, तो हमारे लोगों को रोज़गार भी मिलेगा, गाड़ियाँ भी सस्ती मिलेंगी, हर चीज़ मिल सकता है। तो हम ट्रेड पर क्यों नहीं जाते यार? हमारे क्या पॉलिटिशियन को ये बात समझ नहीं आती?
देखें, ये तो बिल्कुल हम करके देख चुके हैं ऑलरेडी कि हमने चाइना के ब्रांड्स को इधर आने का मौका दिया, जैसे शेंगन आया है या दूसरे आए हैं, तो जो आपको मार्केट में आपको सस्ते प्राइसेस ऑफ़र करता है आप उसको बिल्कुल कैप्चर करें, उसको इनवाइट करें। यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आएगी, डॉलर जो हमारे पास कम है वो भी आएंगे और हमारी लोकल प्राइसेस भी कम होंगी।
सही बात, बहुत अच्छा लगा, thank you so much for your time bro, बहुत अच्छा लगा, thank you so much.
Thank you.
Okay, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो भाई?
वालेकुम सलाम। भाई अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, आप सुनाएं?
मैं भी ठीक ठाक। आपका नाम?
मेरा नाम है शुएब उमरानी,
आपका नाम?
सरफराज अली।
क्या करते हो?
मैं पढ़ता हूँ इधर लाहौर यूनिवर्सिटी में बी एस इंग्लिश।
अच्छा, बी एस कर रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त हो गया। बात करने का पर्पस ये कि मौजूदा टाइम के अंदर अगर हम मार्केट की बात करें, दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट कौन सी है, pakistan या फिर हिंदुस्तान? अगर बात करें इकोनॉमी का लिहाज से, तो इकोनॉमी किसकी ज़्यादा बड़ी है, pakistan की या फिर हिंदुस्तान की?
अच्छा, मार्केट से हिसाब से करें तो pakistan और इंडिया की तो दूसरे उनसे कंपैरिजन नहीं है, लाइक चाइना और अमेरिका से। वैसे अगर देखा जाए तो इंडिया का जो है ना इकोनॉमी ज़्यादा बूस्ट है और लार्ज है। अच्छा, बड़ी इकोनॉमी है उनसे ज़्यादा
बड़ी इकोनॉमी है। तो इस हवाले से पावरफुल कंट्री कौन सा हुआ? अगर हम बात करें किसी भी लिहाज से पावरफुल, तो कौन, क्या लगता है, pakistan पावरफुल है या फिर हिंदुस्तान?
ऑब्वियसली इंडिया।
अच्छा, क्या
जी जी, उनकी डिफेंस के लिहाज से हर चीज़ से वो बहुत मतलब बहुत आगे है, फॉरवर्ड है ज़्यादा। pakistan का एक तो देखें इम्पोर्ट एक्सपोर्ट में तो कम होता जा रहा है, और दूसरे लिहाज से देखें तो इंडिया है अपनी हर जो है ना आइटम को वर्ल्ड वाइड में मतलब वो कर रही है, प्रोड्यूस कर रही है। दूसरे एक तो उनकी करेंसी, उनकी करेंसी शायद अभी तेईस ममालिक में हो रही है, उनकी करेंसी शायद तेईस ममालिक में या बीस ममालिकों में चल रही है, हमारी pakistan की यहाँ पे नहीं चल रही।
आप इधर आगे सामने देखेंगे। जी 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 जी।
तो इस लिहाज से कंपैरिजन करें तो इंडिया की बेस्ट है मतलब।
Guys, जब आप एक एजुकेटेड बंदे से, जो पढ़े लिखे होते हैं, उनसे जब बात करते हैं तो फैक्ट्स पे बात होती है। जब हम बातचीत करते हैं तो मज़ा आता है बात करने का, क्योंकि फैक्ट्स पे जब बात करती है तो ऑडियंस भी हमारी पढ़ी लिखी हो ऑडियंस है, वो भी हर चीज़ को समझती है। जब आप ये वीडियो देखेंगे, नीचे कमेंट्स पढ़िएगा, अगर आप पॉजिटिव बात करते हैं, अगर आप राइट पे बात करते हैं तो आपको अप्रिशिएट भी किया जाता है। तो बात करने का पर्पस है कि अभी रिसेंटली इंडिया के जो उनके पी एम है नरेंद्र मोदी, उन्होंने एक फाइटर जेट को उड़ाया, उनके अपना जो मेड इन इंडिया है, tejas fighter jet का नाम है। उन्होंने कुछ टाइम पहले वो बनाया था इस पर्पज से कि वो एक्सपोर्ट भी करेंगे, अपने मुल्क की डिफेंस भी करेंगे उससे। तो आ, कुछ ट्रस्ट इश्यूज की वजह से कि नई नई चीज़ें पता नहीं कैसी होगी, दुनिया ट्रस्ट नहीं कर रही थी। अभी नरेंद्र मोदी ने खुद उसको फ्लाई किया, उड़ाया। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये वीडियो देखिएगा, उसके बाद आप बताइएगा कि क्या तसव्वुरात हैं। ये देखें, खुद बैठ रहे हैं जेट के अंदर और दुनिया को बता रहे हैं कि भाई हमारी चीज़ बिल्कुल सेफ है, अगर मैं बैठकर अंदर फ्लाई कर सकता हूँ तो कुछ भी कर सकते हो आप लोग।
नहीं, वैसे इंडिया से कंपैरिजन में इंडिया बहुत आगे है, ओबियसली वो तो बात अलग है, pakistan है बिल्कुल बेशक हमारा मुल्क है, हमें हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वतन से मोहब्बत ईमान का ऐसा है, pakistan हमसे ज़्यादा प्यारा है, उसमें कोई वो नहीं है।
हाँ, हमारा मुल्क है, बिल्कुल जान भी कुर्बान इसके लिए, ईमान का हिस्सा। हाँ जी, बिल्कुल सही बात है
लेकिन जो सच्चाई है उसमें तो इंडिया तो आगे ना। वैसे pakistan में भी किया था मेरे ख्याल से लास्ट नाइट उससे तुर्की से या शायद कुवैत से उन्होंने भी एक प्रोजेक्ट किया था कि जो है ना बहरिया जहाज़ या कोई मेरे जेट के हिसाब से, उस हिसाब से।
जी।
तो वेल इंडिया का कंपैरिजन नहीं है pakistan के साथ इकोनॉमी में।
क्या खुद एक पी एम, ये दुनिया इंडिया की हिस्ट्री की फर्स्ट टाइम है कि किसी पी एम ने फाइटर जेट उड़ाया हो अपना, फर्स्ट इन्होंने तारीख रकम कर दिया। दूसरे नंबर पर क्या ये जो खुद अपनी जेट के ऊपर बैठकर दुनिया को बता रहे हैं कि भाई हमारा जेट सेफ है, इससे उनके मार्केट पे कितना असर पड़ेगा, उनकी इकोनॉमी पे कितना फ़र्क पड़ेगा कि अगर दुनिया ट्रस्ट करके उनके जेट्स खरीदती है, क्या खरीदेगी इसके बाद?
बेशक उनका इकोनॉमी ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा, उनको फ़ायदा है ज़्यादा। वैसे इकोनॉमिकली इंडिया एक जो है ना अभी मेरे ख्याल से सेकंड नंबर है उनका इकोनॉमी।
फोर ट्रिलियन डॉलर्स की उनकी जी डी पी पहुंच गई है भाई,
हमारे इकोनॉमी से तो बांग्लादेश की इकोनॉमी ज़्यादा है,
उनकी फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है दुनिया की।
फिफ्थ है अभी तो सेकंड पे आ जाएगी, आप देखना।
हाँ जी, अभी बताया जा रहा है कि चौबीस के एंड तक जो जापान और जर्मनी को बीट करके तीसरे नंबर पर आ जाएगा,
तीसरे नंबर पे नहीं दूसरे नंबर पे रहेगा। जापान को भी बीट करेगा, उसको चाइना को भी बीट करने वाला है, अकॉर्डिंग टू the news है ना जो।
चाइना को भी। हाँ,
तो इंडिया से कंपैरिजन नहीं है। pakistan का कंपैरिजन दूसरे ममालिक से कर सकते हैं, लाइक अभी अभी जो न्यू न्यूली वो है इंडिपेंडेंस हुआ है, अफगानिस्तान है शायद दूसरे हैं, इस हिसाब से। वेल इंशाल्लाह
क्या ऐसी चीज़ें हैं, क्या ऐसी चीज़ें हैं कि भाई हमें पूरी दुनिया, मिडल ईस्ट एक टाइम था जब हमने वेपन्स बनाए थे, एटॉमिक वेपन्स, तो मिडल ईस्ट दुनिया को बताता था कि भाई pakistan मेरा भाई है। अब जब एक घर का भाई भी एक जो कमज़ोर भाई होता है, जो ताकतवर भाई के बड़ा प्यार, बड़े अच्छे तरीके से मोहल्ले में भी जाकर तारुफ करवाता है कि भाई वो जिसके पास गाड़ी है ना वो मेरा भाई है, वो जिस जो मशहूर है ना वो मेरा भाई है। तो क्या वजूहात है कि जब एटम बम बनाया था हमने तो बड़े मशहूर थे, मिडल ईस्ट हमारे यहाँ से यहाँ मिलाता था, लेकिन आज इकोनॉमिकल तौर पर पैसे के लिहाज से मिडल ईस्ट आगे निकल गए, हमें वो पूछते नहीं है। इसमें भी हमारी गलती है या फिर उनकी गलती है?
देखिए जो बात है उससे साबित यही होती है क्योंकि शायद फिफ्थ एटीन तक या सेवेंटी तक, सेवेंटी वन जब से बांग्लादेश अलग हुआ है उससे उस उस टाइम तक जब तक ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, हमारा इकोनॉमी इतना बूस्ट हो रहा था, इंडिया और बांग्लादेश का कोई कंपैरिजन नहीं था। अभी ये मसला है, मुझे शायद बोलना चाहिए या नहीं माइक के थ्रू, लेकिन हमारे इदारे आज़ाद नहीं है, इसीलिए जो है ना हमारा इकोनॉमी स्टेबल नहीं हो रहा।
हमारे इदारे आज़ाद हैं लेकिन हम आज़ाद नहीं हैं।
ऐसे ही सोच लें। <laughs> बिल्कुल।
अच्छा, तो क्या कहना चाहेंगे कि economical boost, economical advancement, technological advancement कितनी ज़रूरी है मुल्क की तरक्की के लिए?
देखिए आजकल तो दुनिया है ही टेक्नोलॉजी के दौर पे, हर चीज़ है, लाइक ए आई का दौर है या दूसरे एक टेक्नोलॉजी सबसे जो है ना इकोनॉमी को बूस्ट करने में सबसे ज़्यादा जो है ना एक मजबूत हाथ वो है। इस हिसाब से कोशिश करेंगे मुल्क, मतलब <laughs> मैं तो कह सकता हूँ, लेकिन जो इदारों को या दूसरों को मुल्क में ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी आएगी या दूसरे लाइक इंपोर्ट एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा तो इकोनॉमी शायद बढ़ जाए। लेकिन अभी हमारी इकोनॉमी ना स्टेबल नहीं है इतनी जैसा हम सोच रहे हैं, इन्फ्लेमेशन भी ज़्यादा।
इकोनॉमिक इकोनॉमिकल लिहाज से अगर मैं टेक्नोलॉजी की बात करूं तो क्या कम्पीट कर पाएंगे इंडिया को आने वाले टाइम के अंदर या मौजूदा टाइम के अंदर, जितना उनका I T के अंदर, ए आई के अंदर इन्वॉल्वमेंट है, जितने को वो अपनी गाड़ी मैन्युफैक्चर करके दुनिया को पैसे भेज, दुनिया को गाड़ियां बेचकर पैसे कमाई जा रहे हैं, तो क्या हम उनको बीट करना कोई आसान बात है मौजूदा टाइम के अंदर? क्या pakistan कर सकता है?
देखिए इंडिया को बीट करना है तो सबसे पहले हमें ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को आगे करना होगा और स्पेस पे काम करना होगा। लास्ट नाइट लास्ट ईयर जो इंडिया का जो है ना स्पेस पे गया था वो चंद्रयान थ्री।
चंद्रयान थ्री।
वेल इस हिसाब से देखा जाए तो pakistan को थोड़े हुक्मरानों को थोड़ी वो करनी चाहिए तवज्जो, जैसे इकोनॉमी ताकि बूस्ट हो।
एज क्या क्या है उनके पास, इंडिया के पास एज क्या चीज़ है जिसकी वजह से वो बूस्ट होते हैं?
सबसे पहले तो उनकी पॉपुलेशन बढ़ी है, इसीलिए उन भी
पॉपुलेशन तो हमारी भी कम नहीं है यार, बाईस करोड़ अवाम हमसे संभाली नहीं जा रही, वो एक करा एक अरब चालीस करोड़ संभाल के बैठे हुए हैं। तो पॉपुलेशन डजेंट मैटर, क्या लगता है एजुकेशन मैटर नहीं करता?
एजुकेशन सबसे पहले तो एजुकेशन है, मैं भूल गया था शायद, लेकिन दूसरा टेक्नोलॉजी। आजकल के दौर में ना टेक्नोलॉजी से कोई कंपैरिजन नहीं है एजुकेशन की या दूसरे। एजुकेशन है तो फिर ही टेक्नोलॉजी है, दूसरे चीज़ें भी हैं like Chandrayaan three automobile industry है, कारों में उन्होंने देखो आजकल मेरे ख्याल से दुनिया के फर्स्ट या थर्ड नंबर पे आ रहा है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में, वो प्रोड्यूस कर रहा है दुनिया को, जापान को बीट करके पीछे छोड़ रहा है। तो हमारी तो कोई कंपैरिजन नहीं है ना इंडिया से।
सही बात है। क्या आप एक स्टूडेंट हो, ये जाहिर सी बात है पूरी तालीमी निज़ाम से गुजर के आए हो, हमारे तालीमी निज़ाम के अंदर क्या पढ़ाया जाता है हिंदुस्तान के रिलेटेड? क्या हिंदुस्तान को अपना भाई कहा जाता है या कहा जाता है कि भाई दुश्मन है, इन्होंने हमारे साथ दुश्मनियाँ की हैं, ये अच्छे लोग नहीं हैं, इस तरह की पढ़ाई की जाती है? और कंपैरिजन करूँगा इंडिया के साथ, पहले आप बताइएगा कि मुझे pakistan के एजुकेशन सिस्टम में इंडिया के बारे में हमारे टीचर्स क्या पढ़ाते हैं और जो पढ़ाते हैं क्या आप उनसे एग्री करते हैं?
नहीं नहीं बिल्कुल एग्री करता हूँ, क्योंकि pakistan के जो निसाब है या सिलेबस है ना उसमें इंडिया का एक मुस्बत सोच के हिसाब से दिखाते हैं, लेकिन शायद मेरे ख्याल से इंडिया में वो नहीं पढ़ाते या उनकी आवाम ये नहीं सोचती।
क्या पढ़ाते हैं, क्या थोड़ा खुल के बताएं।
लाइक जो पुराने वार थे या पुराने जो भी क्लेश थे pakistan इंडिया के उसके बारे में, और न्यू सिलेबस में तो और कुछ तो ऐड नहीं है वैसे ही।
अच्छा
लेकिन उनके जो थोड़ी बहुत कामयाबी हैं, pakistan की भी बेशक बहुत सारी कामयाबी है, लेकिन इंडिया की जो भी कामयाबी है वो थोड़े हाईलाइट हैं उसमें।
अच्छा, मतलब कामयाबी शिमला मुआहिदा पढ़, पढ़ा आपने?
जी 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 शिमला मुआहिदा भी पढ़ा है और दूसरे शिमला मुआहिदा पढ़ा था मैंने कराची में।
शिमला मुआहिदा किधर पढ़ा था?
वो हमारा असल में बोर्ड है सिंध से, सिंध का बोर्ड है, सो इसीलिए तो
अच्छा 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 अच्छा, तो हाँ, पंजाब से थोड़ा डिफरेंट होगा।
पंजाब से डिफरेंट है।
क्या आ, सोशल स्टडी की किताब जो पंजाब टेक्स्ट बुक्स और सिंध की टेक्स्ट बुक से डिफरेंट होती है?
हाँ बिल्कुल, बहुत डिफरेंट है।
हाँ, फिर आप लोगों ने पॉजिटिविटी पढ़ी होगी। अगर पंजाब बोर्ड आपने नहीं पढ़ा तो फिर आपने पॉजिटिविटी पढ़ी है दोनों मुल्कों के रिलेटेड, इसीलिए आपकी सोच भी इतनी पॉजिटिव है। तो आ, क्या कहेंगे कि रिलेशन बेहतरी की तरफ जानी चाहिए? क्या लगता है कि ट्रेड इंडिया के साथ खोल देनी चाहिए या ट्रेड ना करने का नुकसान किसको हो रहा है?
pakistan को ही नुकसान हो रहा है, इंडिया को तो कोई परवाह ही नहीं है। सबसे पहले तो इनको जो दूसरे मेरे ख्याल से वाघा बॉर्डर से जो ट्रेड हो रहा है वो खोलना चाहिए, और दूसरा सिंध के साइड है खोखरा पार, वो खोलना चाहिए इनको, ताकि हमारी भी इकोनॉमी बूस्ट हो ना। और सबसे कश्मीर के इशू।